अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel tasty food by Areeb. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सा eggless vanilla sponge cake, जो कि मैं बनाऊंगा बग़ैर अंडों के। Eggless होगा ये। पहले मैंने आपको इसकी रेसिपी शेयर की थी cake की, Sponge cake की, लेकिन वो अंडों के साथ था। ये eggless cake होगा तो इसको वेजिटेरियंस भी खा सकते हैं और नॉर्मल लोग भी खा सकते हैं। काफ़ी सिंपल और आसान सी रेसिपी होगी ये। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है आधा कप पाउडर शुगर। आपके पास पाउडर शुगर ना हो तो आप नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में ग्राइंड कर लीजिएगा। आधा कप लिए मैंने यहाँ पे। उसके अंदर मैं डाल दूँगा वन फोर्थ कप ऑयल। ये बहुत ही झटपट सा cake है, जल्दी रेडी हो जाएगा, बस बेक होने में टाइम लगेगा, वो लगता ही है। इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे वन फोर्थ कप दही। यहाँ पर हमने दही अच्छे से फेंट लिया था और दही हमारा मीठा होना चाहिए, यहाँ पर खट्टा दही नहीं होना चाहिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक विस्क ले लिया। इसको जब तक विस्क करना है जब तक कि एक क्रीमी सा टेक्सचर ना आ जाए हमारे बैटर में। तो यहाँ पर हमारे बैटर में क्रीमी सा टेक्सचर आ गया। अब यहाँ पर मैंने एक छन्नी ले ली है, इसके अंदर मैं डालूँगा एक कप मैदा। मैदे को यहाँ पर मैं बिल्कुल अच्छे से छान लूँगा, इससे हमारे cake काफ़ी spongy और soft बनता है। यहाँ पर मैंने cake को अच्छे से छान लिया था। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगा एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे one four teaspoon baking soda. इसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूंगा दो पिंच सॉल्ट। यहाँ हम तीनों चीज़ें अच्छे से छान लेंगे। सॉल्ट यहाँ पर मैंने इसलिए डाली है ताकि हमारे cake का बैलेंस हो जाए टेस्ट। ये तीनों चीज़ें छान लेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर लूँगा आधा कप दूध। पहले मैं आधा डालूँगा बैटर की कंसिस्टेंसी देखकर, उसके बाद मैं और ऐड कर दूँगा इसके। अभी मैंने यहाँ पर आधा ही डाली है। अब मैं इसके अंदर डालूँगा एक teaspoon vanilla essence. Vanilla cake है तो vanilla एसेंस जाएगा। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगा एक टीस्पून विनेगर। विनेगर आपने cake के अंदर आखिर में डालना चाहिए, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ एक दफ़ा, cake में विनेगर आखिर में डलता है। इसके बाद हम यहाँ पर एक विस्क की मदद से इसको विस्क कर लेंगे। आपको यहाँ पर बीटर की भी ज़रूरत नहीं है, सिंपल ही आप विस्क की मदद से cake बना सकते हैं। जो हमारा दूध बचा हुआ था मिक्स करने के बाद वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको लास्ट मिक्स बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। तो देखिए यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है, हमारा रिबन बैटर कंसिस्टेंसी में आ चुका है। अब यहाँ पर मैंने एक सिक्स इंच का पैन लिया था सर्कल में, उसको मैंने बटर पेपर और ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया था। बटर पेपर लगा के ऑयल लगा लिया था। अब मैंने इसके अंदर सारा बैटर डाल दिया है। बैटर डालने के बाद अब हम इसको बेक कर लेंगे अवन में। मैंने यहाँ पर आज अवन में बेक किया, पतीले की टाइमिंग लिखी हुई है। अवन में इसको बेक करूँगा चालीस से पचास मिनट के लिए वन एटी डिग्री पे। वन एटी डिग्री पे मैंने यहाँ पर इसको चालीस से पैंतालीस मिनट के लिए बेक किया। ये काफ़ी अच्छे से बेक हो चुका था हमारा। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया था, तो मैंने यहाँ पर एक cake स्टैंड पर रख के इस cake को आराम से इजीली बिल्कुल अपने पैन में से निकाल लिया। इसके स्प्रिंग फॉर्म पैन था इसलिए वो आसानी से निकल गया। अब मैं यहाँ पर इसके पीछे की प्लेट उतार लूँगा और यहाँ पर अपना पेपर भी उतार लूँगा। काफ़ी आसानी से निकल जाते हैं पेपर ये वाले। मैंने नॉर्मल पेपर लगाया था, बटर पेपर लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर देखें कितना soft और अच्छा सा cake बना है हमारा। cake रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर ये ऑप्शनल है, मैंने यहाँ पर एक glaze रेडी किया था जिसकी रेसिपी मैं आपको ऑलरेडी शेयर करा चुका हूँ।
तो यहाँ इसके ऊपर मैं अपना सारा ग्लेज़ डाल दूँगा। ग्लेज़ डालने के बाद इसको मैं फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगा। ग्लेज़ ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप इसको सिंपल ऐसे ही खा सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत मज़े का लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रिज में रखने के बाद ये कितना अच्छे से सेट हो गया और कितना मज़े का लग रहा है। ये soft और spongy सा लग रहा है बिल्कुल, अंदर से भी बहुत अच्छा एयरी सा cake बना है हमारा। अगर आपको हमारे चैनल पर और भी ऐसी मज़े मज़े की recipes देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी वीडियोस को ऐसे ही देखते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।